नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में क्लास सिक्स का सेकेंड चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, मेरे चैनल पर जाकर आप उसको पढ़ सकते हैं। चैप्टर का नाम है ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर। यही दो टॉपिक जो इसमें मेन है बस। देखिए, ये ग्लोब है आपका। ग्लोब में जो है उत्तर और दक्षिण ध्रुव जो है इस तरीके से इसमें फंसाया गया है। और ये जो लाइन है, काल्पनिक लाइन, इस तरह मान लीजिए ऐसे जा रही है, यही अक्ष होता है मेरा, ठीक है। ग्लोब जो है पृथ्वी का एक मॉडल है एक तरीके का। तो पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है, ये उत्तर एवं दक्षिण ध्रुव पर थोड़ी चपटी और मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि कैसी दिखती है? इस संबंध में जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपनी कक्षा में सावधानीपूर्वक ग्लोब को देखिए। ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप एक वास्तविक प्रतिरूप है। तो ग्लोब ग्लोब को तो एकदम गोलाकार बनाया गया है, इसमें कहीं चपटा नहीं है, बट ये वाला जो एरिया होता है यहीं पे थोड़ा सा क्या है, पृथ्वी चपटा है, अब बीच में थोड़ा से उभरा हुआ है। तो समझने के लिए यह बनाया गया है। ग्लोब विभिन्न आकार एवं प्रकार के हो सकते हैं। बड़े ग्लोब जो आसानी से एक स्थान दूसरे स्थान पर नहीं ले जाए जा सकते हैं। पॉकेट में रखने योग्य छोटे ग्लोब तथा गुब्बारे जैसे ग्लोब जिसमें हवा भरी जा सकती है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है। ग्लोब स्थिर नहीं होते हैं। इसे उसी प्रकार घुमाया जा सकता है जैसे कुम्हार का पहिया लट्टू घूमता है। ग्लोब पर देशों, महादेशों तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। तो ध्यान दीजिए, ग्लोब जो होते हैं, जो बड़े ग्लोब हैं, उनको आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं ले जा पाएंगे। छोटे ग्लोब जो पॉकेट ग्लोब होते हैं और एक गुब्बारा वाला जो ग्लोब होता है, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है उनके अध्ययन करने के लिए, स्टडी करने के लिए। और ग्लोब जो है इस तरीके से, जैसे यहाँ पे अक्ष पे ये ऐसे फंसा नहीं रहता है, ये इस तरीके से अगर आप घुमाएंगे तो इस तरह ये घूमेगा भी, जैसे कि लट्टू घूमता है, कुम्हार का पहिया, इसमें एग्जाम्पल बताया गया। ग्लोब को आप हल्का से इस तरीके से टच करेंगे तो ये गोल गोल घूमेगा, जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पे घूमती है, ठीक है। और इस ग्लोब पे जो है देश हो गए, महाद्वीप हो गए, महासागर हो गए, इनको जो है दिखाया जा सकता है, दिखाया जाता है ये। पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु पर स्थित वर्णन करना कठिन है। अब प्रश्न ये उठता है कि इस पर किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है। इसके लिए कुछ बिंदुओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यकता होती है। आप देखें कि एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित है, इसे अक्ष कहा जाता है। ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है उत्तर और दक्षिण ध्रुव हैं। ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी की गति क्या है, तो पश्चिम से पूर्व है। क्वेश्चन आता है एग्जाम में। और अक्ष क्या है, उत्तर और दक्षिण को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है वह अक्ष होती है। ठीक है, तो ये आप ध्यान देते रहेंगे कि क्वेश्चन जो है इसी तरह एनसीईआरटी के बनता है, डायरेक्ट नहीं लिखा रहता है, बीच बीच में रहता है। लेकिन याद रखें इन दोनों में एक अंतर है। पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती, यह अपने अक्षों पर चारों ओर घूमती है जो एक काल्पनिक रेखा है। तो अक्ष का इसमें बात बताया गया है कि वो काल्पनिक रेखा है जो हम लोग अपने स्टडी के लिए उसको खींचते हैं, ऐसा कोई रियल में होता नहीं है पृथ्वी पर। एक अन्य काल्पनिक रेखा भी ग्लोब के दो बराबर भागों में बांटती है, इसे विषुवत रेखा कहा जाता है। और इंग्लिश के नाम से अगर देखेंगे तो इसी का नाम इक्वेटर होता है। इक्वल मतलब बराबर, बराबर भाग में बांटने वाला जो रेखा है विषुवत वृत्त इसको बोलते हैं। क्योंकि देखिए ये वाला जो विषुवत वृत्त है एकदम इसके बीच से जो है इस तरह गोलाकार इस तरह से जा रहा है, वृत्त के समान है, और इसी का नाम जो है विषुवत वृत्त पड़ा है। उसके बाद जो है पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी सॉरी दक्षिण वाले आधे भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। जैसे ये वहाँ आपका रहेगा, ये गोलार्ध उत्तरी रहेगा, नीचे वाला जो है इस तरह दक्षिणी गोलार्ध रहेगा। ये दोनों बराबर, दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं। जैसे समझिए ये एकदम मैंने बता दिया कि ये अंतिम बिंदु होता है उत्तर और दक्षिण ध्रुव का, बट जहाँ से विषुवत रेखा है ये पूरा जो है दक्षिण भाग में आएगा और ऊपर वाला जो है इस तरह उत्तर भाग में आएगा, आधा आधा भाग में रहेगा यह। ठीक है, इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी एक काल्पनिक वृत्त बनाती है एवं यह पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने का सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु विषुवत वृत्त ध्रुवों तक स्थित सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश समांतर रेखाएं कहा जाता है। अक्षांशों को अंश में मापा जाता है। अब देखिए ये जो लाइन ऐसे जा रही है वृत्त विषुवत वृत्त की तरह है जो लाइन, ये ऐसे है ना, ये ये सब अक्षांश है हमारा, और इसको जो है कोण में मापा जाता है। ठीक, इस अक्षांश जो होते हैं समांतर रेखाएं होती हैं और इनको अंश में मापा जाता है, अंश मतलब कोण में। विषुवत वृत्त शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है, चूंकि विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त के एक चौथाई, अतः इसका माप 360 का एक बटे चार नब्बे अंश होता है। उत्तरी अक्षांश ध्रुव को दर्शाता है नब्बे अंश, दक्षिणी अक्षांश दक्षिणी ध्रुव को। इस प्रकार विषुवत वृत्त के उत्तर की सभी समांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है तथा विषुवत वृत्त के दक्षिण स्थित सभी समांतर रेखाओं को दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। मतलब ये आपका विषुवत वृत्त रेखा हो गया, ये वाला जो पार्ट है ऊपर का ये आपका उत्तरी अक्षांश हो जाएगा और इसके नीचे वाला जो ये वाला पार्ट है ये दक्षिणी अक्षांश हो जाएगा आपका।
इसलिए प्रत्येक अक्षांश के मान के साथ उनकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिण को भी लिखा जाता है। मान लीजिए इधर भी आप देख सकते हैं कि साढ़े छाछठ डिग्री है, इधर भी है, तो कौन सा साढ़े छाछठ है नहीं पता, इसलिए इसके साथ जो यहाँ पे उत्तर लिख दिया गया है ऊपर, यहाँ पे देखिए यहाँ पर क्या लिख दिया गया है, उत्तर लिख दिया गया है, और इस वाले में दक्षिण लिख दिया गया है। इससे आपको पता चल जाएगा कि विषुवत जो वृत्त है उसके किस डायरेक्शन में है। सामान्यतः इसे उत्तर या दक्षिण अक्षर से मतलब शॉर्ट टर्म में व्यक्त किया जाता है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर एवं ब्राजील, दक्षिण अमेरिका में बेलो होरिजेंटो दोनों एक ही अक्षांश बीस अंश पर स्थित है, लेकिन चंद्रपुर विषुवत वृत्त के 20 डिग्री उत्तर में एवं बेलो होरिजोंटो के विषुवत वृत्त के 20 अंश दक्षिण में स्थित है। इसलिए हम कहते हैं कि चंद्रपुर 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर तथा बेलो होरिजोंटो 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर स्थित है। चित्र दो दशमलव दो में इसमें जो देखिए दिखाया गया कैसे, अभी मैंने बताया कि इसको कैसे बताते हैं। जैसे यही है, साढ़े तेईस डिग्री इधर भी है, साढ़े तेईस डिग्री इधर भी है, तो यहाँ पे जो स्थान होगा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश लिखा जाएगा और इधर वाले को लिखा जाएगा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। यही कहने का मतलब है बस। महत्वपूर्ण अक्षांश समांतर रेखाएं। विषुवत वृत्त वृत्त जो होता है उत्तर ध्रुव 90 डिग्री तथा दक्षिण ध्रुव 90 डिग्री के अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश समांतर रेखाएँ भी हैं। जैसे यहाँ समझिए, अब यहाँ पे एक कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी पर है, तो ये मकर रेखा जो रहेगा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण पे, मतलब ऊपर वाला जो पार्ट होता है नॉर्थ वाला जो होता है नॉर्थ, इसमें कर्क रेखा रहेगा, और जो नीचे है साउथ, इसमें जो है मकर, ठीक है, कर्क और मकर। उसके बाद दो पॉइंट हो गया, एक यहाँ पर पहले दूसरा पॉइंट था, ये पहला था। तीसरा में क्या है, विषुवत वृत्त के साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर और विषुवत रेखा के साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण में, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये रहा, पहले ही मैंने दिखा दिया है, साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा ये है आपका दक्षिण का, और साढ़े तेईस डिग्री जो है कर्क रेखा है उत्तर का। इस मैप में आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पर वाला जो एरिया है दक्षिणी शीत कटिबंध, यहाँ पे बहुत ठंडी पड़ती है क्योंकि यहाँ पे सूर्य के जो किरणें तिरछी पड़ती हैं, और उत्तर में यहाँ पर भी उत्तरी शीत कटिबंध जो है ये एरिया दोनों बहुत ही ठंडा एरिया होता है क्योंकि यहाँ पे सूर्य की किरणें पहुँचना जो है बहुत मुश्किल का है काम है। अब यहाँ पर देखिए ये सीधा प्रकाश जा रहा है, वही चीज़ समझाने के लिए, और यहाँ पे तिरछा जा रहा है, तो ये वाला जो है एरिया जो है प्रकाशित रहेगा और गर्म रहेगा, और ये वाला एरिया थोड़ा डल टाइप का रहेगा और थोड़ा ठंडा रहेगा। यही चीज़ जो है वहाँ पे है उत्तरी और दक्षिणी का जो अंतिम बिंदु है, जो टैगा और इस तरीके से प्रदेश पड़ते हैं। अभी नेक्स्ट वीडियो में उस चैप्टर की चर्चा आएगी।
अब जो है पृथ्वी के ताप कटिबंध जो होते हैं, कर्क रेखा मकर रेखा के बीच अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, इसलिए उस क्षेत्र में सबसे अधिक उष्मा होती है। तो जो उष्मा वाला क्षेत्र रहेगा उसको उष्ण कटिबंध कहते हैं। उष्ण मतलब होता है ये गर्मी, कटिबंध मतलब वो एरिया घिरा हुआ है, गर्मी का जो क्षेत्र है वो उष्ण कटिबंध होगा, जो एकदम कहाँ पे होगा, कर्क रेखा मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य के, मतलब कि आप देख सकते हैं कि ये वाला जो एरिया है ये कर्क रेखा है और ये मकर रेखा है, तो ये वाला जितना भी एरिया है ये एकदम गर्म होता है, जो मैंने अभी बनाया है, उष्ण उसको बोलते हैं। कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य किस कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता, ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी हो जाती हैं। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं दक्षिणी सॉरी उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तर ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा एवं दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इसे शीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है, मतलब बहुत ही कम तापमान। तो देखिए कौन सा एरिया, ये मकर रेखा है और ये वाला जो एरिया जो है शीतोष्ण हो गया, ठीक है, और इधर भी है ये शीतोष्ण। और जो एकदम चले जाएंगे इधर किनारे एकदम, तो एकदम ठंडा हो जाएगा, बर्फ रहेगा एकदम। उसके बाद जो है उत्तरी गोलार्ध में उत्तर दक्षिण उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में बहुत ठंड होती है। इसका रीजन, क्योंकि यहाँ पे जो है सूर्य क्षितिज से ज़्यादा ऊपर नहीं जाता, इसलिए ये शीत कटिबंध कहलाता है, ठंडा प्रदेश। तो अभी आप अक्षांश पढ़ रहे थे, अक्षांश जो है समांतर रेखाएं थी जो विषुवत वृत्त के समांतर होती हैं। अब आते हैं हम लोग देशांतर पर। देशांतर क्या है, देखिए ये लाइन जो है इस तरीके से जो है, जैसे नाशपाती का ये लाइन होता है ना ऐसे, ये देशांतर लाइन होता है, ऐसे जो भी बनाया गया है ये देशांतर लाइन है। अक्षांश आप पढ़े थे वो इस तरीके का था ऐसे, बट ये इस तरीके का होता है। इसको वर्टिकल हॉरिजॉन्टल याद करने के लिए आप जो है क्षैतिज ऊर्ध्वाधर में भी अपने शरीर से समझ सकते हैं। किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारी की आवश्यकता भी होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर स्थित टोंगा द्वीप एवं हिंद महासागर स्थित मॉरिशस द्वीप एक ही अक्षांश पर है, 20 डिग्री दक्षिण पर स्थित है। उनकी सही स्थिति जानने के लिए पता करना होगा कि उत्तर ध्रुव दक्षिण ध्रुव से जोड़ने वाले संदर्भ रेखा पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। इन संदर्भ में देशांतरीय यामोत्तर कहते हैं। उनके बीच की दूरी देशांतर अंशों में मापा जाता है। प्रत्येक अंश का मिनट तथा मिनट में तथा मिनट को सेकंड में विभाजित किया जाता है, अर्धवृत्त है तथा उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घट जाती है।
घटती जाती है और ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, जहाँ सभी देशांतरी यामोत्तर आपस में मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सारा जो है देशांतर रेखा जो है आके मिल गया है, ज़ीरो डिग्री पे आ गया। तो कहने का मतलब कि यामोत्तर जो होता है आपका अक्षांश जो हमारा समांतर रेखाएँ भिन्न भिन्न देशांतरी यामोत्तरों की लंबाई समान होती है, इसलिए इन्हें सिर्फ संख्याओं में व्यक्त करना कठिन है। तब सभी देशों में निश्चय किया कि ग्रीन ग्रीनिच, जहाँ ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित से गुजरने वाली यामोत्तर से पूर्व की ओर पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए, इस यामोत्तर को प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। इसका मान जो है जीरो डिग्री से देशांतर तथा यहाँ से 180 डिग्री पूर्व 180 डिग्री पश्चिम तक गणना करते हैं। प्रमुख यामोत्तर जो 180 डिग्री यामोत्तर मिलकर पृथ्वी की दो समान भागों पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं। इसलिए किसी स्थान के देशांतर के आगे पूर्व के लिए ये पूर्व ऐसे लिखा जाता है, तो दक्षिण के लिए प ऐसे करके उपयोग करते हैं। यह जानना रोचक होगा कि 180 डिग्री पूर्व 180 डिग्री पश्चिम यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित है। अब ग्लोब पर अक्षांश समांतर रेखाओं एवं देशांतरी यामोत्तरों के द्वारा बनी ग्रिड देखें। अगर आपको किसी स्थान के अक्षांश और देशांतर का सही जानकारी हो तो ग्लोब पर आप इस स्थान का पता आसानी से लगा सकते हैं। जैसे आप समझिए, जब आप मैथ पढ़ते हैं अलजेब्रा, तो यहाँ पर इस तरह का एक एक्स एक्सिस होता है, एक वाई होता है। यहाँ पे कोई अगर बिंदु है, मान लीजिए इसका स्थिति हमको जानना है, तो अगर यहाँ से एक दो तीन और इधर से भी एक दो तीन चार, तो जानने के लिए आप क्या करेंगे कि पहले एक्स एक्सिस से देखेंगे तो ये नहीं आ रहा है एकदम सीध में, इसके थोड़ा सा इधर हो जा रहा है, तो साढ़े तीन पे मान लीजिए ढाई पे चले गए और इधर से एक दो तीन पे चले गए। तो अगर इसका पॉइंट लिखना हो गया तो लिखेंगे टू पॉइंट फाइव और वाई पे थ्री, ये इसका जो है एग्जैक्ट लोकेशन हो गया। उसी तरह जो है हमारा समांतर जो अक्षांश होता है और ये देशांतर होता है, जहाँ दोनों काटते हैं दोनों का दिशा और कोण जो है एक साथ लिखते हैं ताकि उसका सही दिशा जो है हमको मिल सके। जैसे यहाँ पे उदाहरण के लिए असम में धुबरी 26 डिग्री उत्तरी अक्षांश एवं 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। अब उस बिंदु को देखें, यहाँ के दोनों रेखाएँ एक दूसरे को काटती हैं, यह बिंदु धुबरी को सही स्थिति होगा। जैसे यहीं पर आप देखिए, ये वाला बिंदु जो है काट रहा है, तो ये कितना मतलब दूर है, अक्षांश और देशांतर दोनों का मान रख जब इसमें लिख देंगे तो आपको एग्जैक्ट जो है पता चल जाएगा। इसको समझने के लिए कागज़ पर समान दूरी क्षैतिज ऊर्ध्वाधर रेखाएँ जैसे मैंने यहाँ पे खींचा हुआ है, जैसे एक बार मैं ऐसे खींच के रुके, मैं फिर से समझाता हूँ।
देखिए यहाँ पे खींचा हुआ भी ऐसे। यहाँ देखिए एक बिंदु जो है दक्षिण है, द है, ब है, स है, अ है, ध है। इनकी स्थिति जो है दो रेखाओं से निकाली जा रही है। एक इसको मान लीजिए कि आप ये देशांतर वाला है और ये मान लीजिए कि आपका जो है अक्षांश है। दोनों जहाँ पे काट रहे हैं वही आपका जो है उसका एग्जैक्ट जो है लोकेशन हो जाएगा। अब आप देखेंगे कि वृत्त अ ख डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा एक डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। अन्य वृत्तों की स्थिति जो आप इसी तरह बता सकते हैं। देशांतर और समय क्या होता है? समय को माप, मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति सूर्योदय सूर्यास्त पर दिन होता है। अतः स्वाभाविक ही है कि पूरे विश्व में समय निर्धारण सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर की छोटी एवं सूर्योदय एवं सूर्यास्त के बाद में लंबी हो जाती है। यह उस टाइम की बात हो रही है जिस समय घड़ी का आविष्कार नहीं हुआ था या घड़ी मुश्किल से लोगों के पास पहुँच पाता था, साधन ऐसे नहीं थे, तो उस समय में लोग जो है सूर्य की परछाई से उगते और डूबते या अस्त होते समय जो है उसके परछाई के हिसाब से समय का आकलन करते थे। ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख यामोत्तर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊँचे बिंदु पर होगा उस समय यामोत्तर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनविच, ग्रीनिच से पूर्व में है उसका, उनका समय ग्रीनिच समय से आगे होगा तथा जो पश्चिम में है उसका समय पीछे होगा। समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। पृथ्वी पर लगभग 24 घंटे में 360 डिग्री जो है पृथ्वी घूमती है, अर्थात एक घंटे में 15 डिग्री, तो चार मिनट में एक डिग्री घूमेगी। आप इसको आसानी से बांट सकते हैं, क्योंकि देखिए 360 डिग्री है 24 घंटे में, तो अगर आप 24 से भाग देंगे तो बारह तिहाई छत्तीस और बारह दुना के चौबीस, तो कितना आया पंद्रह। तो एक घंटा में कितना डिग्री हो गया, पंद्रह डिग्री हो गया। और आपको पता है कि एक घंटा जो है साठ मिनट के बराबर होता है, तो साठ मिनट हम कर लिए, ये मान लीजिए घंटा था, घंटे पे ऐसा निशान नहीं होता है, एक सेकेंड, हाँ ये मिनट हो गया। तो अब पंद्रह चौका साठ, तो चार मिनट के जो है बराबर हो जाएगा। ये जो बात लिखा है कि चार मिनट में एक डिग्री, तो एक डिग्री जो है चार मिनट के बराबर होगा। इसी प्रकार ग्रीनविच में दोपहर के बारह बजते हैं तो ग्रीनविच में पंद्रह डिग्री पूर्व में समय होगा साठ मिनट, अर्थात ग्रीनविच के समय में एक घंटा आगे, अर्थात वहाँ दोपहर का एक बजा होगा, लेकिन ग्रीनविच के पंद्रह डिग्री पश्चिम का समय ग्रीनविच समय से एक घंटा पीछे होगा, तो वहाँ जो है सुबह ग्यारह बजेगा, एक घंटा जो है माइनस हो जाएगा। इसी प्रकार ग्रीनविच दोपहर पर दोपहर के बारह बजे होंगे तो समय एक सौ अस्सी डिग्री पे मध्य रात्रि होगी। तो आप समझ गए होंगे इसमें मैं क्या कहना चाहता हूँ, बहुत ही सरल कॉन्सेप्ट है।
किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चतम बिंदु पर होता है तो दोपहर में उस समय घड़ी में दोपहर के बारह बजते हैं। इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान पर स्थानीय समय होगा। आप देख सक, सकते हैं कि दिए गए देशांतरी यामोत्तर पर सभी स्थानों पर स्थानीय समय जो है समान है। तो हम मानक समय क्यों मानते हैं? देखिए, मानक समय या मात्रक हो, मानक इसलिए माना जाता है ताकि सारे इंटरनेशनल जितने भी देश हैं हमारे एक दूसरे से जो है संपर्क में रहें, कम्युनिकेट करेगा, सबका काम जो है एक साथ हो और कोई भी समय हो तो एक समान हो। जैसे अलग अलग यामोत्तर पर इसी स्थानों पर स्थानीय समय में अंतर होता है। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के समय सारणी तैयार करना कठिन होगा। अब जैसे मान लीजिए रेलगाड़ी अपने देश के अंदर चल रही है, हम कुछ भी समय निर्धारित कर देंगे, सब लोग चलें, लेकिन जब फ्लाइट की बात आएगी वो दूसरे देश में जाएगी तो उसका अराइवल डिपार्चर जो है मुश्किल हो जाएगा और सीट बुक करने में प्रॉब्लम होगा, पैसेंजर्स को भी प्रॉब्लम होगा कि कब वो डेस्टिनेशन कंप्लीट कर रहा है, कब कहाँ से उसका जो है डेस्टिनेशन स्टार्ट हो रहा है इनिशियल पॉइंट। तो गुजरात के द्वारका और असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। इसलिए यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी यामोत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाए। इस यामोत्तर रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। तो भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व, साढ़े सॉरी बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व को मानक यामोत्तर माना गया। इस यामोत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से जाना जाता है। तो आप देख सकते हैं यही वो रेखा है जो कि मानक समय को दर्शा रही है, जो कि इस तरह से गई हुई है। और ये जो है आपका अड़सठ डिग्री पूर्व है और ये संतानवे डिग्री जो है पूर्व है। तो ये कबीर भोपाल के निकट एक छोटा सा नगर में रहता है। वो अपने मित्र आलोक से कहता है कि वे लोग आज रात्रि में नहीं सोएंगे। भारत एवं इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न में शुरू होगा, अर्थात भारत के समय अनुसार मैच शाम को साढ़े सात बजे शुरू होगा तथा देर रात्रि समाप्त होगा। आप क्या जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंड के बीच समय में क्या अंतर है? तो भारत ग्रीनविच के पूर्व जो है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व में स्थित है। यहाँ का समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा जो है क्या है आगे है। इसलिए जब लंदन में दोपहर के दो बजे होंगे तो अब दो से जो है आइए इधर साढ़े पाँच घंटा तो शाम के साढ़े सात बजे होंगे। कुछ देशों का देशांतरी विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं। उदाहरण के लिए रूस में ग्यारह मानक समय में अपनाया गया है। अब देखिए ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये सब कि कौन से देश में कितना मानक समय होता है। अब जैसे रूस बड़ा कंट्री है तो वहाँ पर जो है डिफरेंस है अंत समय का हर जगह पे, तो ग्यारह मानक समय उन्होंने बनाया है सही जानकारी के लिए। अब पृथ्वी का एक एक घंटे वाले चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र में पंद्रह डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को घेरता है। तो ये बहुत ही छोटा चैप्टर था, इसमें अक्षांश और देशांतर की बात की गई थी। तो आप वीडियो को दोबारा देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। आपका पहला वाला जो चैप्टर मेरे चैनल पे आप जाकर उसको देख सकते हैं।
बार बार देखिए, दस से पंद्रह बार, दस बार, पंद्रह बार, बीस बार आपको ये रटा जाएगा एकदम, उसमें कोई संदेह नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इसको पढ़िए।